जैसे माशिर ए आलमगीरी, देख के नहीं बताना है ये किसने लिखी हुई है, माशिर ए आलमगीरी। याद डेली करोगे तो हो पाएगा, अन्यथा क्या मतलब है। बिल्कुल, इसीलिए रोज का रोज करना पड़ेगा ना आपको कि आज का आज ही करो तो ठीक है, अन्यथा बढ़ता जाएगा कंटेंट। अच्छा, वो शब्द नहीं बोल पाते, देख के समझ में तो आएगा, एक बार दो बार कोशिश करने पर आ जाएगा, क्योंकि फिर कुछ नहीं बचता इसके अलावा हमारे सामने। ये करना ही पड़ेगा, इसके अलावा हमारे पास कोई विकल्प नहीं है। अब जो इसके आगे बचा है वास्तुकला, इसको देखते हैं, देन फिर हम चलेंगे उत्तर मुगल पर। उत्तर मुगल में भी क्वेश्चन बनते हैं। तो मुगल काल में जो वास्तुकला यानी जो आर्किटेक्चर है कि जो भवन और बिल्डिंगें बनती थी वो किस प्रकार की थी, तो यहाँ पर आता है इंडो इस्लामिक शैली, यानी फारस, तुर्की, सेंट्रल एशिया, गुजरात, बंगाल, जौनपुर, इन सब का एक प्रकार से मिश्रण हो जाता है, है ना। पर्सी ब्राउन जो है मुगल काल को यानी मुगल काल में बनने वाले के आर्किटेक्चर को क्या कहता है, भारतीय वास्तुकला का ग्रीष्म काल की संज्ञा देता है। विंसेंट स्मिथ इसे क्या कहते हैं, वो इसे कला की रानी की संज्ञा दे देते हैं। अब मुगल काल में जो बिल्डिंगें बनती थी, यहाँ पर पलस्तर जिसे बोलते हैं ना, प्लास्टर किया जाता है, गच्चकारी इनका प्रयोग किया गया था, संगमरमर को तराशा जाता था सजावट के लिए, उसमें हीरे जवाहरात ये सब चीजें जोड़ी जाती थी। पेट्रा ड्यूरा शैली जो है आपको बताई गई थी, इसमें बनने वाली पहली इमारत क्या, हाँ पेट्रा ड्यूरा, जिसमें नूरजहां के पिता का मकबरा बनाया गया था ना वो। तो कई सारी इमारतें हैं, जैसे बाबर, बाबर को विशेष रूप से प्रिय था क्या बाग बगीचों की इसे विशेष रुचि हुआ करती थी, तो चार बाग पद्धति यानी ज्योमेट्री के शेप में वहां पर भवन बनाए जाते थे, बहते हुए पानी आदि को दिखाया जाता था। ठीक है, रोहेलखंड में संभल नामक स्थान पर जामी मस्जिद बनवाई। हुमायूं के समय दीनपना नामक नगर, अकबर आगरा, इलाहाबाद, लाहौर के किले इनके समय बनाए जाते हैं। फतेहपुर सीकरी जो है वो उसमें इनका प्रमुख रहता है। यहाँ पर पंच महल का निर्माण, जोधाबाई का महल, बीरबल का महल, अबुल फजल का महल, बुलंद दरवाजा जो कि गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बनाया था, इबादत खाना जहाँ विभिन्न धर्म के लोग बैठ करके वाद विवाद करते थे, शास्त्रार्थ किया जाता था, वो भी इसने निर्माण किया था 1575 के आसपास, वो ईयर भी याद कर लेना। जहांगीर के समय नूरजहां ने एतमाद उद्दौला का मकबरा जो है पेट्रा ड्यूरा शैली में बनवाया।
शाहजहां का काल मुगल काल में स्वर्णयुग माना जाता है। किस फील्ड में? स्थापत्य के क्षेत्र में। इसे संगमरमर का युग भी कहते हैं, मार्बल पीरियड भी कहते हैं, क्योंकि जो भी बड़ी बड़ी इमारतें हमें देखने को मिलती हैं वो उनमें संगमरमर का काफ़ी प्रयोग किया गया है, चाहे वो ताजमहल हो या अन्य कोई इमारत रही हो, ठीक है ना। तो संगमरमर ये राजस्थान के मकरान नामक क्षेत्र से मंगाया जाता था। आज आप जाओगे संगमरमर की दुकान पर तो मकराना पत्थर, मकराना संगमरमर, ये सब चीज़ें मिल जाती है। ताजमहल के बारे में माना जाता है कि 31 में इसका काम शुरू हुआ था, 53 में कंप्लीट हुआ। 20,000 लोगों ने पर डे काम किया था। वास्तुकार का नाम है ईशा खान। और इसके अंदर जब आप जाते हो तो दो कब्र हैं, एक शाहजहां की और दूसरी मुमताज। मुमताज को पहले बुरहानपुर में दफनाया गया था, फिर वहां से वो कब्र को निकाल करके यहाँ पर ले जाते हैं। आगरा के किले में दीवाने आम, दीवाने खास, ये हम लिख चुके हैं। मोती मस्जिद, जामा मस्जिद, ये आगरा की बात है। वैसे जामा मस्जिद जो है दिल्ली की प्रसिद्ध है। दिल्ली का लाल किला, लाल किले में स्थित दीवाने आम, दीवाने खास, दिल्ली की जामा मस्जिद। औरंगजेब इन सब चीज़ों में नहीं उलझा था, वो अपने दूसरी चीज़ों में उलझा हुआ था, लेकिन फिर भी दिल्ली के लाल किले के अंदर जो बनी हुई मोती मस्जिद है, ये पूछी जाती है, याद कर लेना आप। और औरंगाबाद में राबिया दुर्रानी का मकबरा। स्थापत्य कला से संबंधित कुछ और भी चीज़ें हैं, वो भी बता देंगे। अब आते हैं हम मुगल काल में पेंटिंग की बात करते हैं, चित्रकला की बात करते हैं। तो चित्रकला जो है वो यहाँ पर मुगल काल में माना जाता है कि हुमायूं इसकी शुरुआत करता है, अकबर इसे आगे बढ़ाता है, लेकिन जहांगीर इसे टॉप पर ले जाता है। तो चित्रकला का स्वर्ण युग जो है वो जहांगीर का पीरियड माना जाता है। और औरंगजेब के समय इसका पतन हो गया, औरंगजेब को ये चीजें पसंद ही नहीं थी। हमजनामा पूछा जाए कभी, ये रट लेना, पूछने के हाई चांस हैं। तो ये अकबर जो है ये उस समय की पहली चित्रकला का एक संग्रह है। इसमें 1200 चित्र बने हुए हैं अलग अलग चीजों के। आईने अकबरी जो है अबुल फजल, आईने अकबरी के बारे में हमने देखा था, तो इसमें 15 पेंटर के नामों का उल्लेख भी किया गया है, ठीक है। अब आगे देखना, हुमायूं जो था अपना निर्वासित जीवन व्यतीत कर रहा था 15 साल के लिए, कहाँ पर? फारस, ईरान। तो फारस से जब वो लौटा 1555 में, तो उसके साथ दो प्रसिद्ध चित्रकार भी आए थे फारस से संबंधित, ईरान से संबंधित। एक का नाम है ख्वाजा अब्दुस्समद और दूसरे का नाम है मीर सैयद अली। कभी पूछा जाए कि ये कौन है मुगल काल के संबंध में, तो मुगल काल के संबंध में ये चित्रकार हैं, पेंटर है। ओके, ये याद हो जाएगा, ठीक। अबुल फजल कहता है कि अकबर के दरबार में लगभग 100 चित्रकारों को संरक्षण दिया गया था, जिसमें प्रमुख में दसवंत का नाम आ जाता है, वसावन का नाम आ जाता है, है ना। अकबर ने एक डिपार्टमेंट भी बनवा दिया था जहां पर पेंटरों की देखरेख का काम करते थे, तस्वीर खाना जिसे बोलते थे।
जहांगीर के शासनकाल में चित्रकला अपने चरम पर पहुंच जाती है। ये स्वयं भी एक अच्छा पेंटर माना जाता था। जहांगीर अपनी ऑटोबायोग्राफी में कहता है कि अगर किसी चित्र के अलग-अलग भाग अलग-अलग पेंटर बनाए, वो ऐसे पेंटर हों जिन ख्यात प्राप्त हों, तो जहांगीर उनको देख करके बता सकता है कि उस पेंटिंग का कौन सा हिस्सा किस पेंटर के द्वारा बनाया गया। मंसूर और अबुल हसन ये प्रमुख हैं जो जहांगीर के समय के प्रमुख महत्वपूर्ण चित्रकार होते थे। मंसूर की प्रसिद्धि ये थी कि वो नेचुरल, नेचुरल जो ब्यूटी है उस पर अपने पेंटिंग। औरंगजेब के समय चित्रकला पर प्रतिबंध लगा दिया, उसको उसने इस्लाम के खिलाफ माना हुआ है और उसने मुगल काल के समय जो चित्र बचे हुए भी थे उन पर सफेद रंग पुतवा दिया। ठीक है, तो मुगल काल में जो चित्र बने थे इसको लेकर मुख्य परीक्षा में अगर आए तो हम यही कॉपी कर देंगे। अगर इसको हम शॉर्ट में बात करें तो चित्रकला की विशेषताएं हमें देखने को मिलती हैं। दरबार, महल, जीवन, युद्ध, इन सब से संबंधित चित्र बनते थे। आम आदमी की जो जीवन शैली है उस पर फोकस नहीं करते थे। इसका कारण ये भी है कि जो पेंटर जो, जो थे वो राजाओं के संरक्षण में रह रहे हैं, तो वो राजाओं को दिखाएंगे, राजाओं के जीवन कार्यों को बताएंगे, तभी तो उन्हें वहाँ पर रहने का पारितोषिक मिलेगा। आम जनता पर वो ध्यान नहीं देते थे। चित्रकला में फारसी, चूंकि उसके कलाकार यहाँ पर जुड़े हुए थे, भारतीय और यूरोपीय तत्वों का मिश्रण मिल जाता। ठीक है, किताबों की कहानियों का चित्र के माध्यम से भी बताया जाता है। जीवित लोगों के चित्र बनाना इस्लाम धर्म के खिलाफ माना गया, इसलिए वो सब चीजें हमें देखने को नहीं मिली। ठीक, बाद में तीन भारतीय तत्व, पीकॉक, ब्लू, रेड, थ्री डी, ये सब जो है वो उन सब भी हमें देखने को मिलते हैं। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, बस वो शुरुआत के जो पॉइंट थे वो आपको याद रखें। और यहाँ पर हो जाता है मुगल काल की। अब जो पढ़ेंगे वो उत्तर मुगल काल है, इससे जो प्रश्न आएंगे वो सब कुछ आपको इस नोट्स में लिखा हुआ मिलेगा कि औरंगजेब की मौत के बाद अगला शासक बनता है बहादुर शाह। बहादुर शाह 1707 से लेके 1712 तक शासक रहा। क्वेश्चन इससे आ जाएगा, इसे शाह ए बेखबर कहते हैं। क्यों कहते थे शाह ए बेखबर? प्रशासनिक कार्यों में कोई रुचि नहीं लेता था। चूंकि 63 इयर्स की एज में शासक बनता है, जब लोग रिटायर होने की उम्र में आते हैं, तो वो शांत प्रियता की नीति अपनाता है, किसी से संघर्ष नहीं चाहता है। मराठा एक बड़ी शक्ति के रूप में उभर रहे थे, तो उसने मराठों से कोशिश की कि थोड़ा बहुत दिखावे के लिए मेलजोल बना रहे। तो मराठों, मराठा शक्ति जो थे वो टैक्स वसूलते थे सरदेशमुखी, तो उनको उसने अधिकार दे रखा था कि वो टैक्स ले सकते हैं। ठीक है, चौथ नहीं ले सकते थे। यहीं पर शाहू जो थे, जो मुगल शासकों की कैद में थे, तो उसने शाहू को छोड़ दिया था और 1712 में इसकी मौत हो जाती है। किसकी? बहादुर शाह। तो इसे शाह बेखबर के नाम से जाना जाता है। बहादुर शाह के बाद अगला व्यक्ति आता है जिसका नाम है जहांदार शाह।
जहांदर शाह ये जब शासक बनता है, इसका प्रधानमंत्री यानी जिसके पास सबसे ज़्यादा शक्तियां थी, वजीर कह लो, वो था जुल्फिकार। तो ये शासक बन के बैठे हैं, जुल्फिकार के पास सारी शक्तियां दे रखी हैं, ये अयोग्य हैं, इस कारण इनकी अयोग्यता के कारण इतिहास में इन्हें लंपट मूर्ख के नाम से संबोधित भी किया जाता है। ठीक है, लंपट मूर्ख के नाम से इन्हें संबोधित करेंगे। इसको, जहांदर शाह को। अब जब ये शासक बनता है तो दरबार में दो प्रमुख भाई थे, एक का नाम है हुसैन खान और दूसरे का नाम है अब्दुल्ला खान। इन दोनों भाइयों को सैयद बंधु भी कहते हैं और ये किंग मेकर के रूप में भी जाने जाते हैं। दरबार में इनका प्रभाव जाता था, प्रभाव ज़्यादा था, अधिक था, ये किंग मेकर यानी शासक निर्माता भी कहलाए। अब जहांदर शाह जब शासक बनता है तो जजिया कर और तीर्थ यात्रा कर ये समाप्त कर दिए जाते हैं। जहांदर शाह जो था, इस पर आरोप लगा था, एक वैश्या थी लाल कुमारी, तो उसका दरबार में हस्तक्षेप ज़्यादा था, तो इस कारण से इसके विरोधी भी बढ़ गए। जहांदर शाह की हत्या जो है फर्रुख सियर के द्वारा सैयद बंधु, जिन्हें हम किंग मेकर कहते हैं, उनके द्वारा कर दी जाती है और फर्रुख सियर आगे चलकर स्वयं शासक बनेगा। तो 1712 में कौन हटा था? बहादुर शाह। और अगले एक साल में ही इतना षड्यंत्र हो गया, जहांदर शाह को जाना पड़ा। याद रखने वाला पॉइंट है कि लंपट मूर्ख किसे कहते हैं, तो ये वो है जहांदर शाह। अब आते हैं फर्रुख सियर पर। फर्रुख सियर ये थोड़े ज़्यादा चल जाते हैं, 1713 से 1719। इसको राजा बनाया था सैयद बंधुओं ने। तो एक तरीके से जिसने राजा बनाया है, शक्तियां तो उसी के पास रहेंगी, तुम तो दिखावे के मुखौटा बन के बैठे हुए हो। 1717 में इसके शासनकाल में अंग्रेजों का एक प्रतिनिधि मंडल आता है। जहांगीर के समय हमने दो नाम याद किए थे, एक कैप्टन हॉकिंस था, दूसरा थॉमस रो था। इनके समय जो प्रतिनिधि मंडल आया उसमें John Sherman and Edward Sisson थे। अब ये जो फर्रुख सियर है, ये बेचारा एक ट्यूमर से पीड़ित था, जान जा सकती थी इसको, कुछ किताबों में पाइल्स लिख दिया है, तो इससे पीड़ित था और इसको बड़ा कष्ट था। तो इस प्रतिनिधि मंडल में एक डॉक्टर भी था, नाम है उनका विलियम हैमिल्टन। हैमिल्टन ने इसका इलाज कर दिया, इलाज कर दिया, इसकी जान बच जाती है। तो फर्रुख सियर ने क्या किया, खुश हो गया और खुश होकर के वो अंग्रेजों को काफ़ी सारी सुविधाएं दे दी। जैसे उनको कहा कि आप क्या करोगे, मात्र तीन हज़ार रुपये एनुअली जमा करा दो और पूरे बंगाल के क्षेत्र में बिना कोई टैक्स चुकाए हुए व्यापार कर सकते हो। तो ऐसी कई सुविधाएं मिल जाती हैं। अब सैयद बंधुओं ने क्या किया, जो इसके, इसको अपनी कठपुतली बना के रखना चाहते थे, उसने मराठा बालाजी विश्वनाथ इनके साथ ऑपरेशन किया, गठबंधन किया और फर्रुख सियर की हत्या कर दी। इस हत्याकांड को मुगल वंश का घृणित कायर कहते हैं।
तो पहले शाहे बेखबर याद रखना, फिर लंपट मूर्ख याद रखना, है ना। दूसरा लंपट मूर्ख हो गया, और इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें घृणित कायर के रूप में जाना जाता है। आगे चलकर क्या होता है, फर्रुख सियर की हत्या हो गई, तो उसके बाद रफ़ी उद दर्जात और रफ़ी उद्दौला, ये दो शासक बनते हैं। थोड़े थोड़े समय के लिए चलते रहते हैं। अगर आप देखोगे 1719 में फर्रुख सियर की मौत हुई है और 1719 के साल में ही ये दो शासक बन जाते हैं, रफ़ी उद्दरजात और रफ़ी उद्दौला। सैयद बंधुओं को किंग मेकर कहा गया क्योंकि उसने चार राजा बनाए। कौन कौन से? फर्रुख सियर को शासक बनाता है, रफ़ी उद्दरजात को बनाता है, रफ़ी उद्दौला को बनाता है और लास्ट में ये मोहम्मद शाह को बनाता है। मोहम्मद शाह थोड़ा ज़्यादा दिन तक रहते हैं, इन्हें रंगीले शाह के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न जो पूछा जाएगा इनमें से रंगीले शाह कौन है, नाम लिखे होंगे तो मोहम्मद शाह को रंगीले शाह कहते हैं, रंगीन मिजाज थे। 1739 में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया, लुटेरा था, और वो मयूर सिंहासन, कोहिनूर हीरा ये अपने साथ अफगानिस्तान ले गया। मोहम्मद शाह को शासक बनवाया सैयद बंधुओं ने। ये सैयद बंधुओं की पकड़ से मुक्त होना चाहता था, तो उसने इसके लिए दक्कन का सूबेदार जो था चिनकलिश खां, उससे समझौता किया। चिनकलिश खां ने सैयद बंधुओं की हत्या की। तो ऐसे करके ये सैयद बंधुओं का अध्याय यहाँ पर हो गया बंद। क्वेश्चन क्या बनेंगे, सैयद बंधु को क्या कहते हैं? किंग मेकर, नृप निर्माता, नृप यानी कि राजा बनाने वाला। और चार शासक कौन कौन से बने थे वो नाम है, पहला फर्रुख सियर है, अंतिम में मोहम्मद शाह है, बीच में रफ़ी उद्दरजात और रफ़ी उद्दौला। मोहम्मद शाह की मौत के बाद अगला व्यक्ति शासक बनेगा, नाम है शाह आलम द्वितीय। सत्रह सौ अट्ठावन से लेकर अठारह सौ छह तक काफ़ी लंबे समय तक ये शासक बने। इनका रियल नेम जो था वो था अली गौहर। इन्हें बिना मुकुट का बादशाह भी कहा जाता है। अब पानीपत का तीसरा युद्ध जो है इसके समय होता है। सत्रह सौ चौंसठ का बक्सर का युद्ध भी इसके समय हुआ है। पानीपत का तीसरा युद्ध हमने पढ़ा था पहले, याद है? पानीपत का पहला युद्ध बाबर के साथ हुआ था, लोधी के साथ, दूसरा अकबर और हेमू के साथ हुआ था, तीसरा ये मराठों के साथ होता है, अहमद शाह अब्दाली जो था उससे ये हुआ था। बक्सर का युद्ध जो है, बक्सर का युद्ध अंग्रेजों के साथ हुआ था, जिसमें ये शाह आलम द्वितीय भी है, मुगल शासक, बंगाल का जो नवाब था वो भी था, अवध का जो नवाब था, ये तीनों थे और तीनों की सम्मिलित सेनाओं को अंग्रेजों ने पराजित कर दिया था। अंग्रेजों ने क्या किया, इन तीनों के साथ अलग-अलग समझौता किया, बंगाल के नवाब के साथ अलग, अवध के नवाब के साथ अलग, मुगल बादशाह के साथ अलग। तो मुगल बादशाह को इन्होंने क्या किया था, इन्हें अपना पेंशनर बना दिया था कि तुम राजपाट छोड़ दो, तुम तो पेंशन लोगे, और इलाहाबाद में जाकर इन्हें कैद कर दिया था। इसलिए इन्हें बिना मुकुट का बादशाह भी कहते हैं।
ठीक है, अब ये बंद थे इलाहाबाद में, अंग्रेजों के पेंशन 26 लाख रुपए की इन्हें पेंशन मिला करती थी वार्षिक, उसी में अपना सारा खर्च चलाना था। नेक्स्ट आगे क्या होता है, महादजी सिंधिया जो मराठा था उसने इसको फिर से दिल्ली की गद्दी पर बिठा दिया, यानी अंग्रेजों के पेंशनर से उसने अपना पेंशनर इनको बना दिया। तो महादजी सिंधिया ने इसे दिल्ली का शासक बनाया। 1803 में अंग्रेजों ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और इनकी हो जाती है ठीक 1806 से 1837 अकबर द्वितीय शासक बनेगा। इनसे भी कुछ प्रश्न बन सकता है, वो प्रश्न क्या बनेगा, ये वो व्यक्ति है जो अंग्रेजों के संरक्षण में राजा बना हुआ है। अभी तक अंग्रेजों का संरक्षण नहीं चल रहा था, अभी तो दरबारियों के षड्यंत्र के द्वारा ही वो आगे बढ़ते जा रहे थे। तो अंग्रेजी संरक्षण में पहला मुगल शासक अकबर द्वितीय 1806 से 1837, राजा राम मोहन राय, राम मोहन राय को राजा की उपाधि इन्हीं के द्वारा दी गई। ठीक, अब ये इतने महान राजा थे कि इनके सिक्कों की वैल्यू ही नहीं रही, तो मुगल कालीन सिक्कों का प्रचलन बंद हो गया। भरोसा, मुद्रा पर भरोसा उठ जाता है जब सरकार अनस्टेबल हो जाती है। अगर आपके सामने कोई चॉइस रखे कि भारत का रुपया ले लो, पाकिस्तान का रुपया ले लो, तो कौन सा लोगे, या श्रीलंका की करेंसी ले लो, तो स्वाभाविक है हम सबसे ऊपर यहाँ भारत की करेंसी को प्रेफरेंस देंगे, बाकी को नहीं लेंगे किसी भी हालत में नहीं। नेक्स्ट अब आते हैं बहादुर शाह जफर, 1837 से 1857 के बीच। ये भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं प्रश्न पूछने की दृष्टि से। ये अंतिम मुगल शासक हैं कि इसके बाद ये शासक वासक सब बंद हो जाएंगे। अब बहादुर शाह जफर के समय मुगलों का साम्राज्य सिर्फ लाल किले तक सीमित रह गया था। लाल किले की बाउंड्री में नौकरों चाकरों को ये आदेश दे सकते थे, इससे बाहर इनको कोई पूछने वाला नहीं था। इसी दौरान हुई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मेरठ छावनी से शुरुआत होती है। तो मेरठ के सैनिकों ने नारा दिया, दिल्ली चलो। दिल्ली आ गए। अब दिल्ली आ जाते हैं तो दिल्ली आकर के क्या करें, किसको अपना लीडर घोषित करें, तो मुगल जो थे 1526 से बाबर से लेकर के इनका काफी बड़ा साम्राज्य था। तो ये माना गया था कि अगर ये शासक बेशक इसका अधिकार खत्म हो गया है, इसका जो क्षेत्र है वो सिर्फ लाल किला रह गया है, लेकिन अगर इसे हम लीडर घोषित कर देते हैं तो हमारे इस आंदोलन को राजनीतिक रूप से मान्यता तो मिल ही जाएगी।
बहादुर शाह जफर के सामने ये प्रस्ताव रखा। बहादुर शाह जफर क्या करते, लीडर बन गए। लीडर बन गए तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को एक बड़े स्तर पर राजनीतिक मान्यता मिल गई। अंग्रेजों ने जब इस क्रांति का दमन किया तो बहादुर शाह जफर जो थे हुमायूं के मकबरे में छिपकर बैठे थे, वहां से इन्हें अरेस्ट किया जाता है और भेज दिया जाता है रंगून। रंगून में ये कैद में रहे, यहीं पर इनके पौत्रों के सर काट करके अंग्रेजों ने प्रस्तुत किए, यहीं पर इनकी मौत हो जाती है और ऐसे करके ये अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर खत्म होता है। ठीक है, तो ये जितने नाम आए पूरा बॉल बाय बॉल यानी एक एक ईयर के साथ आए, ये सब आपको रटने हैं, इनसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनेंगे। नादिर शाह का जो उल्लेख किया था उसके बारे में जान लो। नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। ये तुर्क था, खुरासानी तुर्क था। बचपन का नाम इसका नादिर कुली था। करनाल के युद्ध में इसने मोहम्मद शाह को पराजित किया। <clears throat> वही मोहम्मद शाह मुगल शासक जिनका वो सिंहासन और कोहिनूर हीरा सब कुछ लूटपाट करके ले गया। ठीक, अब संधि हुई मोहम्मद शाह थे, मोहम्मद शाह के साथ। संधि के साथ नादिर शाह को मोहम्मद शाह ने 20 करोड़ रुपए दिए हर्जाने के रूप में, लेकिन इसके बावजूद भी नादिर शाह की सेनाएं दिल्ली में घुसती हैं, कत्लेआम मचाती हैं, 30,000 लोग मारे जाते हैं, दिल्ली का पूरा शाही खजाना ले जाता है, हीरे जवाहरात ये सब कुछ लूटपाट करके ले गया। सत्रह सौ सैंतालीस में इसकी मौत हो जाती है। वहां पर फिर शासक बना अहमद शाह अब्दाली। अहमद शाह अब्दाली ने भारत पर कुल 5 बार आक्रमण किया है। पानीपत का तीसरा युद्ध महत्वपूर्ण है जिसमें मराठों के साथ युद्ध हुआ है। मराठों की ओर से दो प्रमुख सेनापति थे, एक थे सदाशिव राव, दूसरे थे विश्वास राव। एक प्रतीकात्मक है, एक रियल है। इस युद्ध से जब पानीपत के तीसरे युद्ध को लिखाया था, बताया था, तब इसमें कुछ स्टेटमेंट पूछा गया था। एक स्टेटमेंट है कि हमारे दो रत्न नष्ट हो गए, सैकड़ों मन सोना गल गया, हजारों मन चांदी बर्बाद हो गई। ये स्टेटमेंट किस युद्ध से संबंधित है? इसी से, क्योंकि मराठों के दोनों सेनापति मारे गए थे, सदाशिव राव और विश्वेश्वर राव, तो हमारे दो रत्न नष्ट हो गए, सैकड़ों मन सोना गल गया। मन भार को मापने की इकाई पुरानी होती है, तो जो भी प्रमुख लीडर थे उनकी भी मौत हो चुकी थी। कोई मराठा परिवार ऐसा नहीं था जिसने अपने परिवार का कोई सदस्य ना खोया हो, तो हजारों मन चांदी बर्बाद हो गई। प्लस ये भी इसमें एक कोटेशन आता है कि इस युद्ध ने इस बात का तो निर्णय कर दिया था कि कौन भारत पर शासन नहीं करेगा, लेकिन इस बात का निर्णय नहीं किया कि कौन भारत पर शासन करे। ये पानीपत के तीसरे युद्ध से संबंधित है। तो नादिर शाह, उसके बाद अहमद शाह अब्दाली, यहाँ पर पूरी तरीके से मुगल हो गए विलुप्त, डिसअपियर।
ठीक, अब धीरे धीरे अब हम मॉडर्न हिस्ट्री की ओर मूव करते जाएंगे। <clears throat> मराठों की बात आती है, मराठा समझ से भी प्रश्न बनेगा। मराठा जो साम्राज्य यानी मराठाओं को एक शक्ति के रूप में स्थापित किया है शिवाजी ने, तो शिवाजी का जो जीवन परिचय है, हो सकता है ऐसे भी प्रश्न आ जाए तो वो भी समझ लो, याद करने लायक चीजें ये रहती हैं तो वो आपको कर लेना चाहिए। ठीक, समझो, शिवाजी का जन्म हुआ था शिवनेर के किले में 1627 में हुआ था। इनकी माँ का नाम जो था वो था जीजाबाई, पिता का नाम था शाहजी भोसले। और शुरुआत में इनको जो शिक्षा दी या इन पर प्रभाव पड़ा तो वो थे एक ब्राह्मण व्यक्ति कौणदेव, इन्हें दादाजी कौणदेव के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, अब पूछा गया प्रश्न है PSC में तो पूछा जा चुका है कि निम्न में से शिवाजी के गुरु कौन थे, तो गुरु का नाम आता है रामदास, दूसरे शब्दों में इन्हें हम समर्थ रामदास भी कहते हैं। और इनकी किताब भी पूछी जाती है, उस किताब का नाम है दासबोध। ये जो किताब है, इस किताब में जो इनके विचार हैं, उन विचारों का शिवाजी के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। शिवाजी की पहली जो पत्नी थी उनका नाम था साईबाई निम्बालकर, दूसरी पत्नी थी पुतलीबाई। कभी पूछा जाए कि कौन सी पत्नी शिवाजी के साथ सती हुई थी तो वो यही है, उनका नाम है पुतलीबाई, जो शिवाजी के साथ में सती हुई थी। शाहजी भोसले जो थे, इन्होंने शिवाजी को पूना की जागीर दे दी थी। आगे चल करके शिवाजी ने पूरा जो मराठा प्रदेश है, जैसे मावल प्रदेश कहते थे, उन युवाओं को संगठित किया और उनको गुरिल्ला युद्ध पद्धति में ट्रेंड किया। गुरिल्ला युद्ध पद्धति को छापामार युद्ध पद्धति भी कहते हैं कि अचानक से आक्रमण कर देना दुश्मन के अलर्ट होने से पहले। तो धीरे धीरे शिवाजी क्या करते हैं, अपने अधिकार क्षेत्र को बढ़ाते हैं, अपनी शक्ति को मजबूत करते हैं। उन्होंने बीजापुर के अधिकार में तोरण का किला था वो छीन लिया, पुरंदर का जो किला था उस पर भी अधिकार कर लिया, एक जावली दुर्ग आता है उस पर भी अधिकार कर लिया। इनकी बढ़ती हुई शक्ति को देख करके जो मुगल शासक थे, औरंगजेब भी था और बीजापुर का जो शासक था, वो अब इनको दबाने को यानी सप्रेस करने की कोशिश करते। तो बीजापुर के शासक ने शाइस्ता खां को भेजा शिवाजी को मारने के लिए, लेकिन शिवाजी ने उसी की हत्या कर दी। आगे चल करके शिवाजी ने सूरत पर हमला किया, काफी धन संपत्ति प्राप्त हुई। धन संपत्ति जब मिल जाती है तो शिवाजी की स्थिति मजबूत हो जाती है। औरंगजेब तक सूचना जाती है। औरंगजेब शिवाजी को पहाड़ी चूहा कहता था। अब औरंगजेब ने क्या किया, कि यहाँ पर ये शाइस्ता खां के पहले एक और आता है, अफजल खां को भी भेजते हैं, तो वो भी मर जाता है, शिवाजी पर वो विजय प्राप्त नहीं करता। तब जयसिंह को भेजा। अब जयसिंह पहुंचते हैं, शिवाजी को घेर लेते हैं, काफी लंबे समय तक किले को घेर करके बैठते हैं। जयसिंह उनके सामने प्रस्ताव भी भेजते हैं, तो दोनों के बीच में संधि हुई। उस संधि को हम पुरंदर की संधि के नाम से जानते हैं, सोलह सौ छप्पन बाईस जून। अब इस संधि में ये तय किया गया कि शिवाजी जो हैं मुगलों को यानी औरंगजेब को अपने महत्वपूर्ण तेईस किले हैं वो दे देंगे। बदले में मुगल क्या करेंगे कि शिवाजी के पुत्र संभाजी को मनसब देंगे, वो भी पांच हजार का। मुगल में मनसब हमें पता था ना, रैंक और प्रेस्टीज, वेतन सब बताता है। अब ये बात मान लेते हैं, पुरंदर की संधि हो जाती है। संधि की शर्तों के अनुसार शिवाजी आगरा में औरंगजेब के दरबार में प्रस्तुत होते हैं अपने पुत्र के साथ। वहां दरबार में गए तो औरंगजेब से उनका जो अपेक्षाएं थीं वो पूरी नहीं हुई, या औरंगजेब ने उनका सम्मान नहीं किया। इस बात से शिवाजी उसी भरी सभा में उसे धोखेबाज कह देते हैं। धोखेबाज कह देते हैं तो वो उनको गिरफ्तार कर देते हैं। गिरफ्तार करके उन्हें जयपुर महल में कैद कर दिया। जयपुर महल में कैद हो जाते हैं पिता पुत्र। वहां से धीरे से दोनों लोग किसी तरीके से फरार हो जाते हैं। उसके बाद फिर दोनों में समझौता हो जाता है। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दे दी। शिवाजी का राज्याभिषेक कब हुआ ये भी प्रश्न बनता है। तो सोलह सौ चौहत्तर में, ईयर सोलह सौ चौहत्तर में इनका राज्याभिषेक करवाया था काशी के प्रमुख विद्वान थे गोगा भट्ट या गंगा भट्ट के द्वारा। और इनका जब राज्याभिषेक हुआ था तो एक अंग्रेज हेनरी ऑक्साइन भी उपस्थित। शिवाजी के राज्याभिषेक में सोयराबाई मुख्य रानी रही थी। शिवाजी ने राज्य अभिषेक करवाने के बाद जो उपाधियां धारण की उसमें एक आती है हैंदव धर्म उद्धारक या हैंदव धर्मोद्धारक। दूसरा छत्रपति गौ ब्राह्मण प्रतिपालक की उपाधि धारण की अल्पायु में, यानी लंबे समय तक वो नहीं रहे। सोलह सौ अस्सी में इनका निधन हो गया। यदि ये लंबे समय तक होते तो मराठा शक्ति और भी अपने पीक पर हो जाती। तो ऐसे करके शिवाजी से संबंधित जितने महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इनके जन्म, इनके गुरु का नाम, प्रमुख किले, पुरंदर की संधि, ये सब महत्वपूर्ण हो जाते हैं। नेक्स्ट, शिवाजी की जब मौत होती है तब अगला शासक बनते हैं संभाजी। अब शिवाजी की मौत होती है तो इनकी पत्नी जो थी सोयराबाई, उन्होंने क्या किया, अपना इनका जो पुत्र था दस वर्षीय, नाम था उसका राजा राम, उसका राज्याभिषेक करवा दिया। शिवाजी के साथ गए कौन थे? संभाजी गए हुए थे। लेकिन यहाँ हो ये रहा है कि उनकी पत्नी अपने पुत्र को राज्याभिषेक करवा देती है, वास्तविक उत्तराधिकारी संभाजी को पीछे कर देते हैं। तो ऐसी स्थिति में क्या हुआ कि यहाँ संभाजी ने सोयराबाई और जिन्हें शासक बनाया था राजा राम, दोनों को कैद कर लिया और स्वयं शासक बने।
शासक बन गए। इसी दौरान औरंगजेब का विद्रोही पुत्र था अकबर द्वितीय, उसको ये शरण दे देते हैं, संरक्षण दे देते हैं। इस बात से वो नाराज हो जाता है, तो मुगलों से संघर्ष हुआ। ये और इनका प्रमुख सेनापति जो था वो संगमर संगमेश्वर के उसमें एक मंदिर में छिपे हुए थे कवि कलश, तो इनको गिरफ्तार किया जाता है और इनकी खाल में भूसा भरवा, ऐसे करके संभाजी की मौत हो गई सोलह। तो संभाजी को याद करोगे 1680 से सोलह सौ नवासी, यानी ये कैसे राजा बने? तो शिवाजी की जो दूसरी पत्नी थी सोयराबाई, उसने अपने दस वर्षीय पुत्र को राजा बना दिया। इस बात से संभाजी नाराज हो गए, तो उन्होंने सोयराबाई और दस वर्षीय पुत्र राजा राम दोनों को कैद कर दिया, स्वयं शासक बन गए। शासक बनकर के लंबे समय तक ये काम करते, उसके पहले ही औरंगजेब के विद्रोही पुत्र को इन्होंने आश्रय दिया। इस बात से मुगलों से संघर्ष हुआ, संगमेश्वर का युद्ध हुआ, पराजित हुए और इनको और इनके सहयोगी कवि कलश दोनों को गिरफ्तार करके हत्या कर दी। ठीक है, अब संभाजी के बाद कौन शासक बनता है? तो अब राजा राम का नंबर फिर आ जाता है। राजा राम यानी इनके एक प्रकार से सौतेले भाई समझ लो, यानी जो इनकी दूसरी पत्नी का पुत्र था, ये शासक बना। दस वर्ष तक लगभग ये शासक रहते हैं। औरंगजेब का सेनापति था जुल्फिकार, उसने रायगढ़ के किले पर आक्रमण किया। अब यहां देखो क्या एकता हमें देखने को मिलेगी इस युद्ध में। संभाजी की हत्या कराई है मुगलों ने, और संभाजी से और राजा राम से भी दुश्मनी चल रही है, क्योंकि संभाजी का हक छीन लिया था राजा राम ने उनकी मां के द्वारा। तो ऐसी स्थिति में संभाजी की जो पत्नी थी येशुबाई, येशुबाई ने राजा राम को सुरक्षित किया। ये शासक बने हुए हैं, शासक को सुरक्षित किया, उन्हें भेज दिया विशालगढ़ के किले में, और स्वयं वह अपनी सेना का नेतृत्व करती है। कौन करती है? येशुबाई। येशुबाई और संभाजी का पुत्र था साहू। तो जब ये मुगलों से संघर्ष करते हैं तो इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, इनकी मौत हो जाती है तीस वर्ष की। ठीक, नेक्स्ट आगे चल कर अब क्या हुआ है, येशुबाई कौन है, कंफ्यूजन हो उससे पहले समझ लेना, ये संभाजी की पत्नी है। साहू कौन है? संभाजी और येशुबाई का पुत्र है। राजा राम कौन था? राजा राम शिवाजी और उनकी दूसरी पत्नी सोयराबाई का पुत्र था। संभाजी कौन थे? शिवाजी और उनकी पहली पत्नी पुत्र थे। तो नेक्स्ट अगला स्टेप आता है ताराबाई, और इनसे प्रश्न पूछा जाता है, महत्वपूर्ण है। ताराबाई यानी राजा राम की मौत हो जाती है तो राजा राम की पत्नी थी ताराबाई। इनके एक पुत्र था, चार साल की मात्र उम्र थी, नाम रखा शिवाजी द्वितीय। तो <clears throat> Tarabai ने शिवाजी द्वितीय को राजा बना दिया और स्वयं उसकी संरक्षिका बन जाती है। ताराबाई जब शासित मतलब संरक्षिका बनती है तो मुगलों से इनका संघर्ष चल रहा था। इस लेडी ने, इस बहादुर लेडी ने मुगलों का बहादुरी से सामना किया है और इसके संघर्ष को मराठा इतिहास का स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। तो कभी पूछा जाए ताराबाई तो ये हैं ताराबाई, ठीक है। अब ताराबाई की मौत हो जाती है तो फिर वो येसुबाई और शाहू, इनका नंबर आता है येसुबाई और शाहू। तो येसुबाई ने शाहू को शासक बना दिया, लेकिन इस समय तक सत्ता जो थी वो इनका एक पद होता था पेशवा, उनके पास पहुंच चुकी थी। बालाजी विश्वनाथ पहला पेशवा बनता है, सारी शक्तियां, सैन्य अधिकार सब उनके पास हैं। ये सिर्फ अब मात्र दिखने के यानी औपचारिक रूप से राजा बनकर के रहे। तो अब हमारा फोकस पूरा का पूरा शिफ्ट हो जाएगा किस पर, मराठा पेशवाओं पर, ठीक है। तो मराठा पेशवा में सबसे पहले हम बालाजी विश्वनाथ के बारे में जान लेते हैं। 1713 से 1720 के बीच में ये पेशवा के पद पर रहे। इन्होंने क्या किया है कि 15, अभी हमने पढ़ा था ना कि वहाँ मुगल जो हस, वो हसन बंधु थे, उन्होंने इनकी सहायता से उनको हटाया था। तो इन्होंने 15,000 सैनिकों के साथ फर्रुख शेर को हटा दिया था, रफ़ी उद-दर्जात को मुगल शासक बनाया किंग मेकर के साथ में, मुगलों से समझौता किया था। पेशवा को दक्षिण के प्रदेशों से चौथ और सरदेशमुखी कर वसूलने का अधिकार मिल गया और ये मराठों के लिए एक प्रकार से महाधिकार पत्र है जिसे मैग्ना कार्टा कहते हैं। 1720 में इसकी मौत। ठीक, अब ये जो पेशवा पद है ये वंशानुगत हो जाएगा। जैसे राजा का पुत्र राजा बनता था, पेशवा का पुत्र पेशवा बनेगा, तो इनकी मौत के बाद दूसरा पेशवा बनता है बाजीराव प्रथम, जो कि बालाजी विश्वनाथ के पुत्र थे। ये वाली बाजीराव प्रथम काफी एग्रेसिव पर्सन था, विस्तारवादी प्रवृत्ति का व्यक्ति था, अपने साम्राज्य को बढ़ाना चाहता था, तो और योग्य भी था, सूझबूझ वाला व्यक्ति था, इसने मराठा साम्राज्य को बढ़ाया। एक शिवाजी ने गुरिल्ला युद्ध पद्धति का प्रयोग किया है, तो दूसरी तरफ बाजीराव प्रथम ने उसी पद्धति का उपयोग किया। दिल्ली पर आक्रमण कर दिया इसने, और दिल्ली का जो मुगल शासक है वो इनकी डर की वजह से दिल्ली छोड़ने के लिए तैयार भी हो जाता है, मोहम्मद शाह। हाँ, इनके बारे में जो आता है ना, वो क्या आता है कि आ, एक बाजीराव मस्तानी नामक मुस्लिम स्त्री से प्रेम के कारण ये चर्चा में भी रहे, जो मूवी बनी है उसमें ये दिखाया आपकी। इनकी समाधि मध्य प्रदेश में खरगोन नर्मदा के किनारे पर।
ये हो जाते हैं बाजीराव प्रथम के बारे में। क्लियर है यहाँ तक? इनके आगे के पेशवा अगले लेक्चर में करेंगे, नहीं तो क्या होगा, ये सब पूरा का पूरा धुल जाएगा, घुल जाएगा। तो उससे बचने के लिए ज़रूरी है इतना कर लीजिए। ओके, कल क्या है, सैटरडे, तो कल मैं आपका टेस्ट भी लूँगा। हाँ, हिस्ट्री का रहेगा, कंप्यूटर का भी रहेगा, कुछ हिस्ट्री के क्वेश्चन भी रहेंगे, तो तैयारी कर लेना, जो पढ़ाया है उसी से संबंधित ये रहेगा।